मातर एक चीजी तियास की बताऊंगा कि नेहरु जी के समय में ये कलकत्ता जब कांग्रेश हुआ करती थी भी बंगला देश के साथ होने जा रहा था स्यामा परसाद मुखर जी ने रोका था कि नहीं बंगल को भारत बरस से काटने की सुरुवात इंद्रा गांधी के समय से हुई थी और उसे ही लेकर इंद्रा गांधी की कांग्रेशाई थी इंद्रा गांधी चाहती थी कि यहां कांगरेस हारे CPM I, Mark Paji से करते हैं, Marksवादी Communist Party और ओ मुझे समर्थन थे क्योंकि काटने के काम की जिम्हेदारी, बंगाल को काटने के काम की जिम्हेदारी इंद्रा गांधी खुद अपने उपर लेना नहीं चाहती थी और उस समय से ये चल रहा था। इंडरा गांधी ने सिधार संकर रहा है पर इमर्जेंसी का आरूप लगाया कि उनके सलाह पर मैंने दिया और बंगाल से कांग्रेस एकदम 77 में समाप्त हो गई और 34 वरस तक माकपा की सरकार, बाम मोर्चा की सरकार बंगला देश के साथ होकर चलती रही उस समय पोईठियों की बंगाल में घुसनी की संख्या जो आप देखेंगे वह बहुत ती ब्रिगती से बड़ी थी और 34 साल के बीच में पश्चिम मंगाल भी बंगला देश के करीब पहुँच गया था उसके बाद जो काम बाम मोर्चा सरकार छूप कर कर रही थी उसे खुलेया तेड़मूल कांग्रेस करने लगी ममता बनर जी बंगला देश के लिए मुस्लिम तुष्टिकर्ण को यहां आप राजनीति अपना राजनीतिक हतियार बनाई मौलियों को इमामों को अड़ाया रुप्या महीना देना और यह सारी चीजें जो हैं बहुत सारी चीजें हैं तो वह शुरू हुआ विजय दस्मी के दिन दुर्गा पूजा पर रोक मुहर्रम और इद के लिए छूट सुरसती पूजा पर रोक यह केवल यह दिखाना कि हम बंगला देश के करीब के राज्य हैं और उससे जोना चाहते हैं उसमें मात्र एक चीजी तियास की बताऊंगा कि नेहरु जी के समय में यह कलकत्ता जब कांग्रेस हुआ करती थी भी बंगला देश के साथ होने जा रहा था स्यामा परसाद मुखर जी ने रोका था कि नहीं यह बंगला देश में नहीं जाएगा और भाजपा से सबसे बड़ी डर का कारण यहीं होता है कि स्यामा परसाद मुखर जी के लोग जब आएंगे तो पश्चिम बंगाल में बंगला देश की स्थिति नहीं बन पाएगी पश्चिम बंगाल बंगला देश के साथ नहीं जा ली जाती थी वहां अब सड़स्वती पूजन का यजन करवा रही थी मुम्तावर है आप करवा रही थी में दुर्गा पूजा के लिए चंदा देने लगी थी पीके के आने के बाद जब उनके राजनीतिक सलाकार आए और उन्हें कहा कि हिंदुस्तान में रहकर हिंदू उस लड़ाई आप नहीं ले सकती हैं साथ यहीं सहला दिये होंगे मैं अंदाज से बताता हूं पीके के आने के बाद यह सुधार हुआ कि सुरसती पूजा या दुर्गा पूजा के लिए चंदा देना सरकार की तरफ से या चुनाओ को देखकर ऐसा हो रहा था क्योंकि पंचा जायी चुनाओ के बाद नगार्पोरेशन का चुनाओ हुआ है नए यह यदि शीराम पछोंके रहा रहता तो नहीं और रहता है लेकिन केंद्र के चुनावायों के तहत है इसलिए हो रहा है और जैसिर राम के लिए वो कहते हैं कि जैसिर राम हमारा नारा नहीं है हम महिलाओं का सम्मान करते हैं सिया राम का नाम लेते हैं हम सिया राम काते हैं और ये वाजपा वाले अकेले सिर राम का नाम लेते हैं मैं बताता हूँ स्री इमाने दुर्गा स्री इमाने सौर्शती स्री इमाने लच्मी और पूरा रमायन खोल कर देखिए तो तीनों सक्तियां बताई जाती हैं कि सीता में थी और राम के बिवाह के पहले स्री राम नाम चलता है और राम के बिवाह के बाद सिया राम नाम चलता है क्योंकि हमारा आदर्थ रहा है भारतिय संस्कृति में महिलाओं का पूजन आदर्थ रहा है हमारे यहां कहा गया है कि नारी जहां रहती है वहीं देवता का बास होता है इसलिए राम का नाम भ डर का भी महोल है यहां लोगों में देख रहे हैं जो बीजेपी को sat part करते हूं और अपनी बात नहीं रख पाते हैं जैसी उनसे पू diffत थे किसको सपोर्ट करते हैं अगर वो ट कुछ लोगी अपने रोजी रोटी परिवार के कारण थोड़ा भय खाते हैं कि जिसके राज में हैं उसकी बात नहीं मानेंगे तो कुछ होगा गुंडागर्दी का माहौल है हत्याए हुई है दोसों से जादा आत्याए देड़ सो भाजपा वाले बताते हैं मैं कहता हूँ कि दोसों से जादा आत्याए हुई है राजनीतिक हत्य हैं पार्टी करने के नाम पर लोग मारे गए हैं इसलिए और इन्हों ने जो सिर्राम का विरोद किया और पुलिस पकड़ने लगी लोगों को तो जरब है यहां है लेकिन वब है केंद्र सरकार के ध्यान इस चुनाव में बंगाल पर आने के बाद आमिस्ता और नरेंद्र मोदी के वातन सुनने के बाद लोगों से निकल रहा है और चुनाव आने तक कली देख लीजिए गया कुछ चुनाव हो रहे हैं वहां खुल कर लोग भाजपा को बोड़ देंगे भाजपा की जीत इस बार निश्चित है सिर्राम की जीत है भाजपा की यह ज अपड़ा की सरकार नहीं है बाहरी बाहरी सरकार कहने का माने ही है कि बंगाल जो है भारत से अलग है अलग करने के उनकी कोसिस पीदेख लेकर आई है और वह अभी तो बाहर के उनके टमापर पूरा आज नी तो चला रही है और भारती जनता पार्टी के लोगों कह रही है कि यह बाहर के है बाहर का कौन है मैं 60 साल से इस बंगाल में हूं मैं बाहर का हूं तो भारती जनता पार्टी को बोड़ दूंगा तो बाहर का हो जाओंगा यहां टीम सी को बोड़ दूंगा तो मैं बं बंगाल भारत के साथ जुड़ा हुआ है और जुड़ा रहेगा कौन ऐसा जगा है आपको मालूम है रामकृष्ण परमंत के दादा पर दादा नाना आधी का नाम देखिये तो सब में राम लगा हुआ और उस बंगाल को जो रामकृष्ण विवेकानंद को पूछता है उस ब लेकर पवहारी बाबा के हाँ जाकर उनको गुरु बनाने गायता है पवरी बाबा ने सफका तुमारा गुरुफ पहले से चाहर चुनाव में इतनी गुंडागर्दी हुई, इतनी हत्याय हुई, लोग फार्म नहीं भर पा रहा थे हैं, अपना नमंगन का परचा नहीं भर पा रहा थे हैं, जिसके कारण चुनाव यहां बंद हो गया, यहां का चुनाव आयुक्त जो ज़ा था, राज्ये का चुनाव लोग अब खुलकर वोट दे पाएंगे अगर इस तरीके की स्तिती वापस से बन जाती है लोग जानते हैं कि कुछ होगा लेकिन अब जानते हैं कि भाजपा इतनी मजबूत है कि हमारे लिए लड़ेगी जनता के लिए भाजपा यहां तेयार है इसलिए सब भय मुक्ता होकर भोट देंगे कि यहां अपने बाहूबल पर करते हैं उनका साइनटीफिक बूथ केप्चरिंग था यहां बाहूबल पर लेकिन यहां जनता खुद त्यार होती है देखिए बूत Capsing तभी हो पाती है जब जनता आपके साथ नहीं है, कारण के 2011 के चुनाओं में, जब जनता पलट गई, तो बूत Capsing नहीं हो पाया, इस बार हो सकते हैं कि बूत Capsing क्या लगता अगे? त्रिणमुल को अभी भी अपने हिंसा पर भरोसा है बूत केप्चरिंग पर भरोसा है लेकिन इस बार नहीं हो पाएगा खास कर उत्तर अवड़ा में तो हो नहीं पाएगा चलिए बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए